कि अच्प स्विलकाम टुई क्लासेज मैं हुव दिनास hoja और आज हम सीखने वाले हैं क्या स्कॉइरूट निकालने के स्कॉइर ट्रिक्स आ उसवर्ट फोर्मूली से कैसे बहुत यह सानी से बेसिक चांसेब्स से सीख और कैसे स्कॉयर रूट को निकाल सकते हैं इस चीज को हम क्या करने वाले हैं समझने वाले हैं बहुत ही आराम से ठीक है तो चलिए सुरुवात करते हैं कि क्या क्या चीज इसमें होती है और कैसे हम निकाल सकते हैं अगर बात करूं मैं हमारी फर्स चीज है कि हमें यह फॉर्मूला हमारा जो है यूनिट डिजिट पर ब कि हम निकालने वाले हैं perfect square root तो बात करूं मैं अगर किसी संख्या के या किसी स्कवाइर रूट के लास्ट में 2-3-7-8 अगर आ जाए तो हमारा क्या होता है पर्फेक्ट square root नहीं होता है क्या होता है नहीं होता है ठीक है था इन चीजों को समझना है कि 23 सब्सक्राइब नहीं होगा वैसे तो एक्जाम में अगर सिंप्लिफिकेशन और तो पर्फेक्ट स्क्राइब रूट ही देता है ठीक है लेकिन इन चीजों को याद रखना है ताकि हम एप्रॉक्सिमेशन इस पर अप्लाई कर सकें जल्दी से ठीक है अगर नेक्स चीज़ की करें किया हमें याद रखना है अगर किसी स्क्राइल कीजिट में ईुनिट बाता तो मरा आता है तो हमरा जो एंसर रहेगा एंसर का यूनिट इजिट होगा या तोवन होगा या तो नई होगा अब इस में से एक कैसłem समझागे कोर्चन में अवी ठीक है कि कैसे शेखना 9 में होता है चाहिए कितना भी रहे कुछ भी six है तो six में four and six four and six होगा और nine है तो three and seven होगा यह हमारी basic चीजे दिए चलिए हम question से सुरुआत करते हैं ठीक है ताक्या question से चीजे ज्यादा clear हो जाएंगे ठीक है जो भी डाउट है और आम से आपका clear हो जाएगा तो चलिए देखते हैं first question अगर first question की बात करूं मैं क्या 1024 ठीक है 1024 यानि कि अगर इसके unit is it क्या है four है यानि क्या हो जाएगा या तो two होगा या तो स्क्वाइर रूट निकालना है वर्गमूल निकालना है तो इन दोनों को छोड़ देते हैं दो के लिए क्यूब रूट निकालना रहता हो तीन छोड़ते तो छोड़ देते हैं अब कितना बचे 10 और हमारा जो 10 है वो किसके किसके स्क्वाइर के बीच में आता है बात करूँ मैं किसके 3 के स्क्वाइर के बीच में और किसके 4 के स्क्वाइर के बीच में आता है यानि कि 3 के स्क्वाइर और 4K Q के बीच में आता है या? 38K Q के बीच मे तो अब हमें देकना है इस में से संख्या床 को ले लेना ह। यानि कि हमारा first digit तो 3 हो गया agreeder, but एक और अब इसके बाद इंदून में से एक decide करना है करना है न तो हम देखेंगे कि जो हमारा 3 मतलब 10 है इस पे आ जाना है हमें सीधी सी बात है 10 पे आ जाना है जो हमारा 10 है वो किस के करीब है 3 के square के करीब है या 4 के square के करीब है तो सिधि शी बात है तीन तीया 9 चर्चों के सुल, 10 किस के करीब 호गा 9 के करीब होगा, यानि पहले वाले को ले लो कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा हो जाएगा न थर्टीटू, हो जाएगा चलो, next example देखते है next example देख लेते है चीज़े clear हो जाएगी लास्ट एक्जांप आते तक कीनन अगर देखू मैं next example क्या है six-eight-eight-nine तो ठीक six-eight-eight-nine ठीक है अगर इसका देखे nine unit is it क्या है nine and a unit is it मतलब क्या होगा three होगा यह क्या होगा seven होगा इनी दोनों में एक होगा नहीं ठीक ले लिए भाई 3 और 7 में से कोई होगा दो डीजिट को टो डीजट को छोड़ दिये अब बचा 68 68 किसके किसके बीच में आता है यहाथ भाई आएगा 8 की स्कॉएर के बीच में यह तो 9-9 कि स्कुर के बीच में एक की स्कुएर और 9 की square के बीच में आएगा ठीक है ना आएगा ना मतलब अगर फिर से हम आ जाते हैं इसमें से 8 ले लिए यहाँ पर 8 हमारा यह तो fix हो गया भाई छोटे वाले को ले लेना है हमारा क्या हो जाता है fix हो जाता है इसको एकदम रख लेना है यहाँ पर टिया ना मज़ा आ रहा है यहाँ पर क्या 8 हो जायगा और अगर फिर इस पर आ जाते हैju 68 8 का square के करीब होगा यह 9 की square के करीब होगा बताईए मुझे कि 8 की square के करीब होगा मतलब 8 की square के या 9 की square के तो 8 art 64 9 9ाई क्याकिर hmm मतलब सीरी सी बात है 8 की स्कॉयर के करीब होगा यानि पहले वाले को लेना है 83 हो जाएगा एंसर यही हो जाएगा अचे चलिए इस चीज से आपको समझ में नहीं आ रहा है तो एक और कॉंसेट देखते हैं कि अगर मैं बोलू 8 को लिए नहीं हम लोग चलिए देखते हैं इस चीज को देखते हैं हम लोग 8 तो हमारा fix हो जाता है कि हम छोटे वाले को ले लेते हैं 8 हमारा fix हो जाता है मगर इसके बाद देखू मैं 8 का next डिजिट क्या होता है ना आठ नमा बहत्तर आठ नमा क्या होता है आठ नमा बहत्तर और बहत्तर से देखना है कि यह क्या छोटा होगा कि बड़ा होगा यह छोटा है ना छोटा है ना मतलब हम छोटे वाले को ले लिए 83 यह चीज़े हैं मतलब दोनों तरह तरीके से आप देख सकते हैं दोनों चीजे बहुत यासान है और बहुत अच्छी तो अगर नेक्स्ट एकजामपल एक दोए ग्जामपल और देख लेते हैं ठीक है देखते हैं चलिए अगर नेक्स्ट इग्जाम्पल की बात करूं मैं क्या अंडरूट 1296 ठीक है तो यह हमारा क्या है एक अपवाद है क्या है अपवाद है एक्सेप्शन है यह हमारे एक अपवाद है एक्सेप्शन है वाला इसके लिए कोई ट्रिक काम नहीं आती है तो सीदिसी बात है याद रखना इसे कि हमारा किसका होता है 36 को किसके होता है थाड़ी सेखस्का होता है वस थोड़ा से याद रख लेना है क्योंकि यह आपवाद है ठीक है यही चीज है अगर फिर और इग्जांपल देखतें नेक्स्ट इग्जांपल देखतें 9,262 ठीक है 9,262 इसमें अब क्या हमारे इवने डिजिट है 6 है ना 6 इवने डिजिट है मतलब क्या होगा या तो 4 होगा या तो 6 होगा यही होगा ना और तो कुछ नहीं होगा 4 या 6 में से कुछ होगा और दो इधर का छोड़ दिये 92 बचा 92 किसके किसके बीच में आता है 9k square और 10k square के बीच में आता है न इनी दोनों के बीच में आता है 9k square और 10k square के बीच में मतलब हमारा 9 तो पहला होगी इस हो गया क्योंकि छोटा वाला है हमारा 9 तो यहां पर fix हो गया हो गया ना और 4 या 6 में से कैसे चूज करना है मैंने बताया या तो यह हम देख लें कि 92 जो है या तो सौ के 90 के 81 के करीब है या सौ के करीब है इस चीश को समझ ले या 9 कर नेक्स डिजिट 9872 नो दहां में 90 से 92 बड़ा है कि छोटा है तो बड़ा है यह तो हो जाएगा 96 यह देख लेते हैं हम क्या कि जो हम सब्सक्राइबर तो 2 नों में यह नहीं होने वाला है हमारा 96 होने वाला है बहुत ही आराम से चीजों को समझना है invent Ass Randadrão तो कि यह थीश तरह से बहुत बड़े-बड़े स्कुErीरूट को बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में छार से 5 से सिक भूसखने निकाल सकते हैं ठीक है एक एकजांपल और देख लेते हैं बriment है चिक है बारा हजार थीनसोग एकीस यह होगया हमारा अब लास्ट में क्या सके मैं उनी डिजिट क्या है वाइध चाहला है ना वन मतलब क्या हो जाएगा हावधा 1 और 9 में से एक होगा लास्ट का दो छोड़ दिये अब क्या सब्सक्रान होगा है 123 से किसके किसके स्क्वाइर के बीच में आता है अगर मैं देखूं 11 के स्क्वाइर और 12 के स्क्वाइर के बीच में आता है इन्हीं दुनों के बीच में आता है ना मतलब इसको तो यह तो हमारा फिक्स हो गया ठीक है कि 11 यहां पे होगा ही होगा यह तो हमारा फिक्स हो गया न 111 हो गया, answer हो गया, कुछ नहीं करना है, 111 हमारा answer हो गया, ठीक है ना, अच्छे एक interesting सा example ले ले लेते हैं, एक छोड़ा सा, ठीक है, चलो, बात करते हैं, यह है हमारा 11,025, अगर किसी भी संख्या के मतलब last में क्या आजाए, फाइव आजाए, तो हमें square करना या square निकालना अगर बहुत ही, आसान हो जाता है, कैसे, कैसे हो जाता है, आसान, ठीक है, अगर क्या धिर 5 धिया है, मतलब, अगर मैं बात करूँ हम Sea, The Antri-H considerably,yan 62,25, यह हमारा क्या हो जाता था, answer हो जाता था यहीं हमारा answer हो जाता था ना, तो यहां पर भी वहीचीज है, अगर 110 दिया है 110 दिया है मतलब यहाँ पर क्या होगा अगर 110 दिया है मतलब यहाँ पर क्या होगा भाई 10 इंट्वी 11 ही तो होगा और 5 का स्क्वाइर ही तो होगा यही तो होगा तभी तो हुआ है यानि कि यहाँ पर 10 और 5 नमाच यही तो हो जाएगा और कुछ तो नहीं होगा ना यह नि बहुत यह आराम से इस इसको निकाल सकते हैं चलो एक एक जामपल और देख लेता हैं इस रिलेटेड़ जैसे की माल लो ही पर देख लेते हैं क्या यह है, मल, ठीक है, सॉरी, दूसरा देख लेते हैं, सेम हो गया, तो, मल लो देख लेते हैं, ठीक है, यह एक्जामपल देख लेते हैं, तो अगर बात करूँ में 56 दिया है, मतलब यही तो होगा 56, 7 into 8, क्योंकि next digit में देखना है, और 5 का स्क्वाइर, यानि कि किसका हो बहुत ही अराम से हम निकाल सकते हैं, तो ठीक है, इस तरीके से हम बहुत यह असानी से स्क्वाइर रूट को निकाल सकते हैं, तो आज के लिए वास इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड़ बाय